हाई दोस्तों आप देख रहे हैं गुरुजी व्लॉग्स और आज हम बात करने वाले हैं टॉप 10 बाइक पॉर्ट लॉंग राइड दोस्तों जब आप लॉंग राइड का प्लान करने होते हैं तो वहाँ पर आपको मिलता है मुल्टिपल रोड कंडिशन और वैदर कंडिशन दोस्तों ऐसे कंडिशन में लिमिटेड बाइक ही प्रफॉर्म कर पाती हैं दोस्तों कमफर्ट प्रफॉर्मेंस फीचर पावर यह सारे पॉइंट्स को तो एवेलवेट करने वाले हैं साथ में पॉपलर बाइक कौन कौन सी है आपको कौन सा ओप्शन कंसिडर करना चाहिए अगर आप लॉग राइट शॉट राइट करते हैं तो वो सारी चीजे मैं इस वीडियो बताने वाला हूँ वैसे आपको मालूम है कि किसी भी बाइक पे आप जो है लॉग राइट कर सकते हैं बट हाँ जहां बाद आती है कमफर्ट पावर प्रफॉर्मेंस फीचर पे तो आप्शन बहुत यहां कम है तो वही आप्शन इस वीडियो में देखने वाले हैं तो मेक शूर इस वीडियो आख तक जरू देखेगा तो चलिए जानते हैं दोस्तों दस्वे नंबर पर आता है वो है बजाज एवेंजर 220 मॉडल जो कि शॉर्ट हैट पीपल्स और वोमन राइडर्स के लिए बहुत यह अच्छा मॉडल अगर इसके पावर के बात करें तो 220 सीसी का इंजन आता है जो 19bhp के पावर प्रद्यूस करता है 40 kmpl का इसका मालेज होता है जो कि 40 लेटर के टैंक सा आपको मिलती है और इसका जो वेट है वो ही बहुत हलका होता है 155 kg की गाड़ी होती है जिसे कि आप एजली इसको कंट्रोल करते है ABS models पर टोटली अविलेबल है इसका जो on-road price है वो 1,25,000 के आसपास आपको अपने sitting में मिल जाएगा sitting height जो इसकी 725 mm की होती है जिससे कि small height people या फिर जो women short height होती है उनके लिए बहुत यह comfortable होता है अपने भी बहुत लोग उसको यूश करते है जो इसका model है जो उसका controlling है न वो बहुत ही अच्छा grip पनता है इसलिए मैंस वो 10 नमबर पर रखा हुआ है तो दूस्तो 9 नमबर पर है हीरो का X-Pulse 200cc model अभी आपको यह हिली एरिया से बहुत ज़्यादा देखनों को मिलेगी यह गाड़ी बिकॉस यह model जो है ready to go model है और आफ रोड अन रोड कंडिशन पर अच्छा gripping देता है सस्पेंशन भी इबन फ्रेंट बहुत ही अच्छा बहुत करता है और पावर जो प्रडूस कर रहा है वो 18.1 BHP का पावर प्रडूस करता है 200cc का एंजिन है 154 kg की यह गाड़ी है सिटिंग हाइट थोड़ा सा लंबा लंबी लोगों के लिए सही है short लोगों के लिए मैं recommend बिलकुल नहीं करूँगा because इसकी sitting height 823 mm का है तो it means आपके अगर height 5.8, 5.9 है तो आप इसको इसलिए rate करते हैं उससे कम में आपको तो problem होसता है इसको जो mile लग जा है वो 40 kmp के मिल रहा है 13 लीटर का tank मिल रहा है आपको ठीक है मतलब 40 kmp लगर और normally पर कहा जा रहा है तो हिली रेस में वही आप मान के चलिए 32 मैं 30 के आसा maximum मिल सकता तो on-road price जो इसका 1.25 lakhs का है fuel and carburetor दोनों model मिलता है थोड़ा बहुत ही change है variation में दोस्तो नमबर 8 पे है Mahindra का Mojo तो मोजो 300 दोस्तों यह जल्दी ही मॉडल ने आने वाला है वैसे तो महिंद्र को जो मोजो है वो अंडरेटेट है बट यह नहीं बोलूँ हो कि अंडर पावर भी है दोस्तों पावर बहुत ही अच्छा है पीए 6 में जब आने वाला है तो जो सिंगल सिंडर लिक्विड कूल एसाई पो स्ट्रोक 249.72 सीसी गंजन आने वाला है 25.35 बहुत करेगा 25.96 एनम का जो है वो टॉक मिलने वाला है 6-speed gear के साथ में प्राइजिंग जो है टोटली क्लेर नहीं है बट दोस्तों मॉडल जो है टूरिंग और क्रूजिंग दोस्तों ऑफ रोड ऑन रोड सब भी रोड कंडिशन के लिए मॉल्टीपल वैदर कंडिशन के लिए एकदम रेडी है दोस्तों लुक जो है लोगों को ज़्यादा ही पसंद आता है बट महेंद्रा की अभी जो मार्केटिंग है ना उसके वज़े से थोड़ा सा ये जो है जो है अन्दर रेटेट हो रहा है अदर्वाइस मॉडल में अच्छा प्रफॉंच भी है तो दोस्तों इसलिए मैंने डखा है इसको नमबर एट पर पर आता है के टीम ड्यूक 200 प्लस मॉडल जितने भी है 253 90 मॉडल यह सब ही मॉडल जो होते हैं बहुत जादा यूज के आते हैं टूरिंग ट्रिपिंग पे इवन लेले दाक में आप को बहुत जाद देखने को मिलेंगे इसका पावर पिकप प्रफॉर्मेंस फीचर सारी चीज़ों जो है वो टूरिंग को मैच करता है आप डेली राइट पर इस कुछते हैं मतलब मल्टीपल रोट केंडिशन पर राइट कर सेंग्राउंड टेर बहुत अच्छा है जो है आपको 24-25 के आसपास ही मैलेज अबरेज देती है वेट जो है लाइट है गाड़ी का स्पोर्ट पाई के ऑविस लाइट होना चीज़ तो आपको अभी प्राइजिंग के बाद मात कुरूं अन्रोड प्राइस के बारे में तो जो 200 CC है वो आपको पढ़ती है 190 के किसी भी रोड कंडिशन में एक लॉंग राइड हो शॉर्ट राइड हो किसी भी बैदर कंडिशन में आप इसको इसली राइड करते हैं दोस्तों 373 CC का इंजन आता है 43.3 BHP का इसमें पावर प्रडूस करता है दोस्तों इसका जो प्राइजिंग है वो 2.98 लैक्स के आसपा को एजिली मिल जाएगा और दोस्तों जहां के बाद आती है ना वहां पावर प्रफॉर्मेंस साफ दिखता है लगी फाइड नूमर पर आता है जाओ 42 मॉडल एंट जो स्टाडर मॉडल है जावा का एंड यह दोनों ही मॉडल जो है एक्टली परपस टूरिंग बाइक करता है जो एवरेज जो कंपनी बोल रही है वो दैट इस 37.5 kmpl बट जो एक्चल आता है वो 32-34 के असपास ही इसका मैलेज आ रहा है और गारी नॉर्मल वेट है मतलब ना हैवी है ना लाइट है 170G के असपास की इसका है और जो डूल चैनले लेट पड़ रहा है 1.90 लैक्स की आसपास में रेट आ रहा है और सेटिंग हाइट अगें जो मैंने बताया है कि कमफटेबल है जो आपको 165 mm का मिलता है बट जो जिनकी हाइट 5.4 या 5.5 है वो एजिली इसको राइट करते हैं बट जो 6 प्लस है उसको राइट करने में थोड़ा प्रोड़म हो रहा है और जो है वो फिफ्थ नमबर पे है तो फॉर्थ नमबर पे है रॉयल इसील की क्लासिक थिविटी और फाइंड एट इसी मॉडल और यह दोनों मॉडल सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाले मॉडल है जो की यूज किया जाते है लप्ता टूरिंग और ट्रिपिंग पे औ पैसाट इस मॉडल का आपको सर्योस एंटर हर एक मॉली जाए गा मेकनिक जह है लोकल मेकनी भी इसको इसली इसली करते हैੰ इसली लिए सबसे theater или उस्फिता जा favorable जाती ए体 अपको इसली इसली मिल जाती है आपको इसली मिल गांप मेंफ ए lowestई पर शोड़ से प्रों के 26cc का एंजन होता है 19.1 bhp अबावर प्रेडूस करता है हैवी गाड़ी है 195 kg गाड़ी आती है और प्राइजिंग रेज की बात किया तो प्राइजिंग रेज बहुत लंबा है अचली अब 350cc और 50cc दोनों की बात कर रहे है तो 190 से स्टार होता है और 2.5 lakhs तक ये model के जो rates है वो vary करते हैं sitting height 800 mk होती है जो fuel carrying capacity है वो आती है इसके अंदर 13.5 km जो mileage कर जाती है hilly areas में अगर बात करूं तो 30 plus तो आपको easily मिली जाता है आप normally ride करो और अच्छे tuning के साथ करते है और आपके riding simple है तो आपको अच्छे average मिली जाती है और भी बहुत सारी चीजे हैं जो इसके अंदर है जैसे आपको इसमें बहुत सारी accessories मिल जाती है जो cheap price में सस्ते price में आपको मिल जाती है जो टूरिंग के लिए बहुत अइपॉर्टन है इसलिए यह जो है फोर्थ नंबर पे है तो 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 तीसरे नंबर पे आता है बजाज डॉमिनर 400 CC model अभी बहुत सारे जो riders है वो switch कर रहे हैं डॉमिनर के उपर बिकॉज इसकी जो reliability परफॉर्मेंस जो आ रही है हाईवे पे टूरिंग पे हाई अच्छा लोहों का रिस्पॉंस भी आ रहा है अगर पावर की बात की जाए तो 373 CC का इसके इंदर इंजन आता है जो 39.4 बहुत करता है गाड़ी है माताब मेडियन है जिसको बोल सकते है मालेज एक्चल में कम है 30 30 के आसपास जो है बोला जा रहा है बट जिसका एक्चल में आवरेज है वो 27 28 के आसपास ही मिलता है सिटिंग पोजिशन इस नॉर्मल को भी मतब जिनकी हाइट 5.6, 5.7, 5.8 है वो एजी लिए इस काड़ी को राइड कर सकते हैं पिकप, प्रफॉर्मेंस, फीचर्स ये सारे वर्ट्स जो है इस मॉडल को डेडिकेट की जाते हैं बट फिर भी अभी भी थोड़ी चीजे हैं जो इसमें इंपूर्मेंट होनी चाहिए इसी वज़े से मैंने इस मॉडल को रखाय तीसरे पे तो सेकेंड नमर पे है रोल इंट फील का इंटरसेप्टर 650cc मॉडल है ये टोटली डिजर्विंग मॉडल है विकोज राइडर्स को बहुत ज़्यादा पसंदा रहा है इसका पावर पिकप प्रफॉर्मेंस सस्पेंशन कमफर्ट ये फीचर्स जो है वो रोल इंट फील्ड राइडर्स को और इसके राइडर्स दिन बढ़ते जा रहे हैं विकोज ओफ पावर की तो 648 cc का इसका इंजन है जो 47bhp का पावर प्रेडूस करता है 202 kg का वेट है वेट होड़ा है और प्राइस की अगर बात की जाए तो थ्री लैक्स का मॉडल जो है वो स्टार्ट हो जाता है और इसमें तीन वेरेंट्स आते हैं वो दस बारह जार के गाप में आ हैं तो आई डीजली कर लेंगे शॉट में थोड़ा सा कमफर्ट प्रॉलम हो रहा है और अगर बात की जाए टैंक की तो टैंक जो है वो 13.7 लीटर्स का है जो कि बहुत कम है ज्यादा होना चाहेता क्योंकि इस परपस से गाड़ी बनाएगे टूरिंग ट्रिपिंग के तो उसके आप से ज्यादा होना चाहिए था एंड एवरेज जो है वो 27 के आसपास आपको नॉमली मिल जाती है और यह फुल डिजर्विंग मॉडल है दोस्तों नुबर टू पे टाय है रॉयल इंफ्रील का थंडर वर्ड जो है वो भी नमबर टू प्लेस पर याथा बिकास यह हुआ है बट जल्द ही उसका डिटलिंग में आपको देने वाला हूँ इस पर हम ज़्यादा बात नहीं करते हैं बट यह नमबर टू को टोटली डिजर्व करता है तो दोस्तों फस्त नमबर पर आता है रॉयल इंफील के हिमालेड मॉडल एंड यह बहुत ज़्यादा पसं बट दे सकें यह ready to go मतलब किसी भी रोड कंडिशन पर आप इसको जम करवा दीजे कुदा दीजे यह आपको पूरा खड़े उतरेगी बीच में कुछ इशूस थे इसके बट वो बहुत सारे चीज़े जो नए मॉडल है उसमें solution प्रोवाइड कर दिया गया है रॉयल इंफ के अंदर 24.5 bhp का पावर प्रेडूस करता है 182 kg का इसका वेट है और जो नया मॉडल है वो 220 के आसपास में आपको अन रोड प्राइस मिल रहा है सिटिंग हाइट 800 mm का है और जो टैंग कैपसिटी है 15 लेटर के आसपास के आपको मिलती है और एवरेज इस गुड आपको न आपकी गाड़ियों में देखने हो मिलता है कि 25, 26, 27 का से मिल रहा है अराम से 30 का सबस आपको आवरेज दे रहता है और बहुत सारी छोटे मोटे ऐसे फीचर्स हैं जो आपकी राइड को एक्चल में करते हैं यह परपस बाएगा आप इसमें जो गार्ड देखेंगे जो इस स्रीज की जगा देखेंगे वो सारी चीजें इसको एक्स्प्रेंट करते हैं कि यह मॉडल लद्दाक हिमालेन टूरिंग ट्रिपिंग के लिए ही बना हुआ है तो दोस्तों I hope सारी डिडिल आपको क्लेर हो चुकी होगी कैसे लगी आपको वीडियो जरू मुझे बताएगा और आप अगर सिक्वेंस को आगे भी चकरना आते हैं तो जरूर कमेंट सेक्शन बताएगा आपको क्या बेस्ट पिक अप है आपको कौन सा मॉडल है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगे ताकि एस डिजरेशन जो है मुझे हल्प कर सकें दोस्तों ख्याल रखें ध्यान र कि एत धतिados धäस्टे सबस्किवेंस कर सकेंथे बताता है भी मिखेंनों जरूर बताता है झाल